तो आइए चलते हैं, हमारे डायमंड को सुनते हैं। एक जोरदार तालियां मोहन सर के लिए होनी चाहिए।
Thank you. आप सभी साथियों को नमस्कार। सबसे पहले मैं ऊपर वाले को धन्यवाद करना चाहूँगा। उस परमपिता परमेश्वर की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल पाता। अगर आज ये जो खुशी का पल और आप सभी इस हॉल के अंदर इन्वॉल्व हैं, तो मैं चाहूँगा उस ऊपर वाले के लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। परमपिता परमेश्वर के लिए जोरदार तालियां। Thank you. आप सभी जिस शहर से भी आए और जिस सिटी से भी आप लोग आए हैं, आज इस डायमंड सेलिब्रेशन में आपने अपना सहभागिता, आपने जो अपना अमूल्य समय निकाल कर यहाँ तक आप पहुँचे हैं और इसमें आपने अपना पार्टिसिपेट किया है, मैं चाहूँगा एक बार आप सभी के लिए भी जोरदार तालियां होनी चाहिए, आप सभी के लिए भी। Thank you. साथियों, मैं धन्यवाद करना चाहूँगा मैं अपने माता-पिता का, जिन्होंने मुझे जन्म दिया, मनुष्य जीवन का जन्म दिया और एक अच्छे संस्कार दिए। उनकी परवरिश इतनी अच्छी रही जिसकी वजह से आज मैं यहाँ पहुँच पाया हूँ। मैं चाहूँगा मेरे माँ बाप के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए, जोरदार ताली होनी चाहिए मेरे माँ बाप के लिए। Thank you. आप देखेंगे यहाँ मेरे से बड़ी सिस्टर और छोटी सिस्टर, दोनों बड़े भाई, दोनों भा-, भाभियाँ यहाँ पे थी। इनका भी बहुत स्नेह रहा, प्यार रहा मेरे ऊपर। हमेशा इन्होंने मुझे सम्मान के साथ जब भी कुछ बुरा किया हो तो सर डांट के मुझे समझाने का प्रयास किया होगा। मैं चाहूँगा इनके लिए एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए, जोरदार तालियां। Thank you. और मैं धन्यवाद करना चाहूँगा फ्रंट में बैठे हमारे ग्रेट अपलाइनों का, जो एक कोयले में से उठा करके, एक कोयले की खान से उठा करके एक कोयले को आज उन्होंने हीरा बना दिया। मैं चाहूँगा उनके लिए एक बार जोरदार तालियां, हमारे ग्रेट अपलाइनों के लिए जोरदार तालियां।
Thank you. आज 30 जून डायमंड सेलिब्रेशन में समय सर लोगों के पास नहीं होता, उसके बावजूद भी बहुत ही बिजी शेड्यूल में से समय निकालकर आज सेलिब्रेशन में हमें आशीर्वाद प्रदान करने के लिए हमारे सुनील मान सर और संजय गुप्ता सर, इन्होंने अपना बेशकीमती समय निकालकर यहाँ तक हमें आशीर्वाद प्रदान किया है। मैं चाहूँगा एक बार दिल से सब सर लोगों के लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए, जोरदार तालियां होनी चाहिए। Thank you. और हमारे जो कंपनी में मैं चाहूँगा, जब भी मैं एक आध बार गया हूँ हमारे इंद्रप्रीत सर, सर के पास में, और फर्स्ट टाइम जब किसी से कोई काम की कहे तो अजनबी आदमी को काम भी शायद ऐसा लगता है कि मैं इनका काम कैसे कर पाऊंगा, लेकिन सर ने कभी ऐसा महसूस नहीं होने दिया। जाते ही ऐसा लगता है जैसे ये तो मैं बहुत पहले से जानता हूँ और इनका काम तुरंत कर दिया, चुटकियों में काम किया। और ऐसे ही हमारे आ, जो प्रवेश जी हैं, प्रवेश शर्मा जी, यूँ तो खैर सर से मेरा इतना ज़्यादा संपर्क नहीं रहा, लेकिन जब भी मैं महाराज सर के साथ गया हूँ तो इनकी स्माइल से मैं बहुत मोटिवेट हो जाता हूँ। मैं चाहूँगा दोनों के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए, दोनों के लिए। Thank you. और आज ये डायमंड सेलिब्रेशन का जो सम्मान मिला, अगर मैं ये सारा क्रेडिट और मैं समर्पित भी करना चाहूँ तो इस हॉल में बैठी विश्व विजेता टीम, दमदार टीम, प्यारी सी टीम के लिए मैं समर्पित करना चाहूंगा। जोरदार तालियां होनी चाहिए, जोरदार तालियां। Thank you. मैं थोड़ा सा हम अपना बैकग्राउंड बताना चाहूंगा, सुनने के लिए तैयार हैं साथियों? एक आदमी का जब जन्म होता है तो या तो गरीब घर में होता है या अमीर घर में होता है, यस या नो? और अगर अमीर घर में बस जन्म हुआ है तो परवरिश कैसी होगी? अमीर घर की जैसी। और अगर गरीब घर में जन्म हुआ है तो परवरिश कैसी होगी? गरीब घर की जैसी। यस या नो? मेरा जन्म गरीब घर में हुआ, क्योंकि जब मैं जन जन्मा था तो उस समय तो मैं नहीं पता था, लेकिन जब होश संभाला तब पता चला कि मेरा जन्म कच्चे घरों में ही हुआ था, जहाँ फूस से उसकी छत हुआ करती थी और मिट्टी की दीवारें हुआ करती थी। तो ऐसे घर में जन्म हुआ और जन्म होने के बाद आप देखें, जैसे होश संभालना यानी लोग चीज़ों को समझना जब शुरू करते हैं तो आप देखेंगे अमीर घर के बच्चों को फैसिलिटीज मिलती है, अच्छी स्कूल मिलती है, मिलती ही नहीं मिलती? तो ऐसे में मैं गरीब घर में था, तो आप जानते कि गरीब घर में गरीब क्यों होता है? पैसा नहीं होता इसलिए गरीब होता है, यस या नो? तो पैसा नहीं था इसलिए गरीब घर में। अब मिट-, मिट्टी में खेलना कूदना, खिलौने तो आएंगे कहाँ से? आज देखो गरीब, अगर अमीर घर में जन्म लो तो खिलौने से कमरा भरा रहता है, यस या नो? लेकिन गरीब घर में अगर पै-, जन्म लिया तो खेलने के लिए क्या होगा? मिट्टी होगी, यस या नो? तो मिट्टी में खेलना कूदना धीरे धीरे करके बड़े हुए और बड़े होने के जैसे चीज़ों को समझना शुरू किया। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं आज दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा मेरे पापा का। उन्होंने मजदूरी कर करके, यानी जब से मैंने होश संभाला, जब से मैंने उनको देखना शुरू किया, समझना शुरू किया, तो पिताजी अकेले थे क्योंकि उनके भाई तो थे नहीं, और अकेले होने के कारण हमारे पूरे गांव में और उनका कोई ऐसा कोई जानकार परिचित था नहीं, लेकिन वो अकेले मजदूरी कर करके हमें पांच बहनों को पालन पोषण करते। मैं चाहूँगा पिताजी के लिए जोरदार ताली होनी चाहिए, जोरदार ताली होनी चाहिए। साथियों, उन्होंने मजदूरी कर करके हमारा पालन पोषण किया। जैसे जैसे मैं थोड़ा और बड़ा हुआ तो मैं देखता था कि पिताजी कभी दिल्ली चला चले जाया करते थे, और दिल्ली जब चले थे मजदूरी के लिए तो मैं उस समय देखता था कि हमारे जो मम्मी हैं, तो मैं मम्मी के साथ ही और बाहर ही हम छपरे में सोया करते थे। तो दे उस समय देखता था कि हमारे गांव में कुछ ऐसे उपरवादी लोग हुआ करते थे कि कभी रात में आकर के कभी भैंस खोल लेते थे, कभी बकरी चुरा लेते थे, कभी ऊंट खोल लेते थे और बहुत परेशान रहते थे। जब पिताजी दिल्ली से आते थे उनको एक खबर मिलती थी, क्योंकि उस समय मोबाइल वोबाइल का तो कोई काम था नहीं, मोबाइल से कोई संपर्क था नहीं। तो ऐसे में हम देखते थे कि कभी कोई चोर बकरी खोल के ले गया, कभी कोई ऊंट खोल के ले गया, कभी कोई भैंस खोल के ले गया, और बड़े परेशान रहते थे। धीरे धीरे करके और बड़े हुए तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, हम तीन भाई हैं, मैं छोटा हूँ और दो बहन हैं, एक मेरे से छोटी है और एक मेरे से बड़ी है। साथियों, गरीब घर में जन्म होने की वजह से इन सब में से अगर किसी को स्कूल जाने का मौका मिला तो वो सिर्फ मुझे ही मिला था, बाकी किसी को नहीं मिला, बाकी किसी को नहीं मिला। और आप जानना चाहेंगे, वैसे तो मेरी डॉक्यूमेंट्री में आपने देखा होगा कि मैं आपके सामने कोई डिग्रीधारी आदमी नहीं हूं। मैं सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल में ओनली चार क्लास पढ़ा इंसान आपसे बात कर पा रहा हूं, ओनली फोर क्लास।
साथियों, चार क्लास तक ही मैं इसलिए पढ़ पाया क्योंकि गरीब में घर था और एक ही ड्रेस हुआ करती थी, एक ही ड्रेस से स्कूल जाना, एक ही ड्रेस से शादी अटेंड करना। अगर फट जाए तो वो आसमानी शर्ट आप बाजू और खाकी पैंट हुआ करता था, अगर फट गया तो मम्मी पाती लगा दी, है ना। ऐसा समय था। लगा कि जब पिताजी मजदूरी करके अपना पेट पालन, हमारा भी पेट पालन कर रहे हैं, उनका भी कर रहे हैं, जब भी हमें कोई थोड़ा बड़ा काम करना या कोई काज करना या कोई, तो उसमें हम सब, हमारे पिताजी ब्याज पर पैसा लेकर के आया करते थे। साथियों, मुझे लगा कि जैसे मैं भाइयों को भी देखता था, जो बड़े भाई थे एक ऊंट गाड़ी चलाया करते थे, पिताजी पलदारी किया करते थे, बड़े भाई साहब कभी कोई तेल मिल पे काम कर रहे हैं, कभी कहीं मजदूरी कर रहे हैं, बस यही चल रहा था। बाकी किसी के कोई ज़्यादा बड़े सपने थे भी नहीं, सब मजदूरी करके अपना पेट पालन कर रहे थे। साथियों, मेरे ऊपर मैं चार क्लास तक पढ़ा, फिर ज़्यादा मेरा भी दिमाग लगा नहीं पढ़ाई में, और जो भी पिताजी के साथ काम मिलता मैं वो काम करने के लिए निकल जाता। कभी अगर पिताजी ने पहाड़ तोड़ने का काम किया तो मैं उनके साथ पहाड़ तोड़ने के लिए भी चला गया। कभी उन्होंने अगर कोई कुएं खोदने का काम लिया तो मैं उनके साथ कुएं खोदने भी चला गया। अगर उन्होंने कोई मकान का काम लिया और मकान में अगर मजदूरी करनी है तो मैंने वो काम भी किया। मैं दिल्ली जा कर के मैंने मजदूरी का काम भी किया। जो काम मिला वो सारे काम मैंने किए। लेकिन जैसे जैसे बड़े हुए लगा कि जीवन इससे कटेगा नहीं। फिर पिताजी को लगा कि इसको मजदूरी से हटा करके कोई और काम दिया जाए, कोई और काम इसको देना चाहिए। और पिताजी ने क्या किया, एक पड़ोसी के माध्यम से मुझे सिलाई का काम सीखने के लिए भेज दिया गया। साथियों, जब सिलाई का काम सीखने के लिए भेज दिया तो करीब करीब डेढ़ साल उस काम को सीखने में दिया। लेकिन स्टार्टिंग में अगर मैं बताना चाहूँगा तो सिलाई का जब काम सीखने के लिए गया था मेरे पड़ोसी के माध्यम से, उस समय मुझे नहीं पता था कि एक समय ऐसा भी आएगा कि जिस व्यक्ति की दुकान के सामने मैं काम सीख रहा हूँ वही मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा रोल अदा करेगा, वो एक दिन मुझे जीवन की सबसे बड़ी खुशी देगा। और वो दुकान, जिस दुकान के सामने मैं काम सीखता था, वो हमारे ग्रेट महागुरु जी मिस्टर राहुल गुप्ता सर की दुकान के सामने काम सीखता था। साथियों, वहाँ मैंने काम सीखा करीब छः महीने। छः महीने तक मुझे कुछ भी पैसा नहीं मिलता था। लेकिन उस समय ना तो हमारे पास में जाने आने जाने के लिए कोई साइकिल थी, ना मोटरसाइकिल थी। लेकिन हम मैं पैदल ही जाया करता था, पैदल ही आया करता था। करीब सात किलोमीटर हमारे घर से दूरी है वहाँ की।
एक रुपए देना शुरू किया उस व्यक्ति ने मुझे, जिसके पास मैं काम सीखने के लिए गया था, और उस एक रुपए की लालच में मैं उसके पास एक एक घंटे और एक्स्ट्रा काम करके आता। क्यों? जब तक मुझे वो एक रुपये दे नहीं देता तब तक मैं वहां से चलता नहीं था। आज भले ही आपको एक रुपए की वैल्यू समझ में ना आए, लेकिन उस रुपए में अगर एक रुपए की अगर पतासी भी खाओ ना तो पेट भर जाता था, पेट भर जाता था। एक रुपए की इतनी बड़ी वैल्यू थी उस समय। साथियों, वो एक रुपए के लालच में मैं और एक एक घंटे काम करके आता था, लेकिन फिर लगा कि ये जो सिविल का काम है इससे मामला ज़्यादा बैठेगा नहीं। फिर मुझे सिलाई एक्सपोर्ट के काम को सीखने के लिए भेजा गया और साथियों करीब एक साल मैंने सिलाई एक्सपोर्ट के काम को सीखने में दिया। और सीखने के बाद जब काम करना शुरू किया अपना खुद के हाथों से, तो बताना चाहूँगा साथियों, उस समय करीब मेरे साथ करीब हमारे गांव के आसपास के लोग बीस पच्चीस लोग हुआ करते थे और उनके घरों में साथ ठीक ठाक कंडीशन थी। इसकी वजह से उन लोगों की कुछ इस तरह का माहौल रहता था कि आज यहाँ काम लगाया, अगर थोड़ी सी बात बिगड़ गई तो यहाँ से कल दूसरी जगह चले गए, वहाँ बात बिगड़ गई तो परसों किसी तीसरी जगह चले गए। और ऐसे में मैं बड़े परेशान रहता था। और मैं परेशान इसलिए रहता था क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं था। मैं अगर यूं ही घूमता रहा तो जो परिवार मेरे से उम्मीद करता ना, वो मैं पूरी नहीं कर पाऊंगा। साथियों, बहुत परेशान रहता था। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि उस समय जो किराया होता था बस का, पचास पैसे एक रुपया ऐसे बस के किराए हुआ करते थे, लेकिन वो पचास पैसे एक रुपये भी देने के लिए मेरे पास पैसा नहीं हुआ करता था। हम अगर यहाँ से दूसरी जगह काम करने के लिए जा रहे हैं तो हमारे खाने पीने का सामान हमारे साथ ही हुआ करता था, और वो भी कट्टे में, स्टोव वगैरह, कैरोसिन वगैरह, आटा, ये सब हम साथ में रखते थे। अगर यहाँ से वहाँ जा रहे हैं ना दस किलोमीटर भी, तो कंधे पर रख कर के हम पैदल चल देते थे। कोई बात नहीं, थोड़ा ये लेंगे, थोड़ा ये लेंगे, और ऐसे करके हम वो सामान को पहुंचा देते थे पैदल पैदल। साथियों, मुझे वो दिन आज भी याद है जब मैं जयपुर में काम कर रहा था और मैं घर से पचास रुपए लेकर गया, क्योंकि मैं पिताजी से क्या मांगू, पिताजी तो भाई हम पांच बहन भाइयों को पाल रहे हैं, और मैं अगर वहाँ जा रहा हूँ मुझे सौ दो सौ रुपये चाहिए तो मैं उनसे कहाँ से मांगू। पचास रुपये मेरे जेब में थे, मैं जयपुर चला गया। और साथियों बताना चाहूँगा, तीन दिन तक काम नहीं मिला, और जब तीन दिन तक काम नहीं मिला तो वो पचास रुपये खर्च हो गए, पचास रुपये खर्च हो गए। और जब पचास रुपये खर्च हो गए तो जयपुर में मेरा कोई जानकार नहीं और कोई किसी से पैसा मांगू भी तो कोई देने वाला नहीं है। बताना चाहूँगा साथियों, मुझे वो दिन भी याद आता है कि मैंने चौबीस घंटे भूखे रहकर काटे हैं, भूखे रह करके।
24 घंटे तक तड़प गया था मैं। और जब लगा कि मैं क्या करूं, बिल्कुल तड़प गया था, तो किसी मिलने वाले के यहाँ जाकर के रात को, और उनसे हमने जब खाने के लिए बोला कि हम खाना यहीं खाएंगे, साथियों उन्होंने खाना उसी हिसाब से बनाया कि अगर इन्होंने दोपहर में खाया हो तो शाम को कितना खाएंगे, उस हिसाब से खाना बनाया। और साथियों बताना चाहूँगा, जहाँ 10 लोगों का खाना बना था ना, वहाँ हम 3 लोग, क्योंकि हम 3 लोग थे ऐसे जो 24 घंटा भूखा रहे थे, उन तीनों लोगों ने ही हम उस 10 लोगों के खाने को 3 लोग खा गए, 3 लोग। साथियों वो समय देखा और जब चलता गया चलता गया, तो मैं आपको बताना चाहूँगा उसी सिलाई डिपार्टमेंट से धीरे धीरे करके मैंने प्रोडक्शन में अच्छा पैसा कमाना शुरू किया। फिर मैंने उन लोगों से हट करके अपने आप को एक कंपनी में जा करके और मैंने काम शुरू करने का करना किया। साथियों उस कंपनी का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा, उस कंपनी ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। जयपुर के अंदर मैंने उसी के अंदर सैम्पलिंग डिपार्टमेंट के अंदर काम किया, मैंने नौकरी किया और नौकरी करते करते मैं अच्छा खासा पैसा कमा रहा था। लगभग जो हमारे कच्चे घर थे वो पक्के मकान में तब्दील हो गए थे सर, पक्के मकान में तब्दील हो गए थे। साथियों काम अच्छा खासा चल रहा था, जिंदगी बहुत ठीक ठाक होने लगी, लेकिन उसी समय में कुछ एक ऐसा दौर आया, कुछ ऐसा पल आया कि इधर मैडम की बीमारी हो गई टीबी की, और जब टीबी की बीमारी हो गई तो इनको घुमाने के लिए, इनको कहीं दवाई दवाई दिलाने के लिए, इनको कहीं दिखाने के लिए बाइक तो थी नहीं, तो साइकिल पे लेकर के घूमता था। इधर जयपुर से मैं काम करके आऊँ तो उधर से मुझे एक दिन का छुट्टी नहीं मिले, क्योंकि नौकरी नौकरी होती है, प्राइवेट हो या सरकारी, यस या नो, तो उधर से छुट्टी नहीं मिले और इधर इनको दिखाना कभी साइकिल से, कभी पैदल, कभी जैसे भी मर्जी। और बताना चाहूँगा साथियों, जो मेहनत करके अपने आप की जो पोजीशन बनाई थी वो धीरे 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 करके वापस डाउन होना शुरू हो गई। उस और वो प्लॉट लेने के बाद लगा कि जीवन में कुछ और बड़ा करेंगे, कुछ अच्छा करेंगे, लेकिन साथियों हुआ यूं कि इनकी बीमारी को देखते हुए, क्योंकि इनका हालात कुछ ऐसे थे कि अगर दवाई ले लिया, दवाई लेने के बाद इंजेक्शन लगने के बाद कम से कम 4 घंटे 5 घंटे तो ऐसे जैसे बेहोशी की हालत में पड़ी रहती थी। और आज आप देख रहे हैं ना जिस तरीके से, ये ऐसी नहीं थी उस समय। अगर किसी डॉक्टर के यहाँ आप मेडिकल दुकान पर जाकर देखोगे, जो फोटो होता है ना कंकाल का, ऐसे फोटो थी इनकी, ऐसे फोटो थी। इनको बचाने में पूरी मेहनत लगाई और जो प्लॉट मैंने लिया था उस समय वो प्लॉट मेरा बिक गया। मैंने खुशी खुशी बेच दिया, कोई बात नहीं, जिंदगी रहेगी तो और बना लेंगे। यस या नो? साथियों, प्लॉट बेच दिया, सेविंग सारी खत्म हो गई और लगा कि मैं उस समय मेरा काम भी बिगड़ गया। जो मैं काम जयपुर से कर रहा था, नौकरी कर रहा था, वो सब बिगड़ गया और उन्होंने कहा कि ऐसे तो हम आपको रखेंगे नहीं। फिर लगा कि क्या करूं, तो साथियों फिर हिम्मत जुटाई और मैंने अपने आप का कारोबार करना शुरू किया। कुछ पैसे उधार लिए और पैसे उधार लेने के बाद मैंने अपना खुद का फैब्रिकेशन शुरू किया और बीस टेलर लगाए और मैं फिर काम करता। साथियों, पैसा कमाना आसान नहीं होता। टेलर जरूर मेरे पास बीस थे, मैं उनसे पैसे जरूर कमाता था, लेकिन मेहनत बहुत करता था। सुबह घर से अगर छह बजे निकल गया, रात को कब लौटूंगा ये कोई पता नहीं होता था। रात को खाना खाऊंगा ये कोई पता नहीं होता था। सुबह खाना नहीं खा के गया, अगर शाम तक नहीं मिला इसकी भी गारंटी नहीं थी। लेकिन मैं मेहनत करता था, मैं मेहनत करता था और ऐसे में धीरे धीरे करके मैंने उस फैक्ट्री से पैसे कमाना शुरू किया। और बताना चाहूँगा, उसी फैब्रिकेशन से एक समय ऐसा भी लाया कि उस काम से मैं महीने के एक लाख रुपए भी कमाना शुरू कर दिया था। एक लाख रुपए अपने आप को उस पोजीशन पे ला करके खड़ा किया और ठीक ठाक जिंदगी चलने शुरू हुई। फिर वापस खुशी आना शुरू हुई। लेकिन मुझे नहीं पता था कि एक दिन ऐसा भी आ सकता है, मुझे नहीं पता था। मैं धन्यवाद करना चाहूंगा जिस व्यक्ति की लिस्ट में मेरा नाम था, जिस व्यक्ति ने यह सोच करके कि अगर ये व्यक्ति जुड़ गया तो शायद ये भी डायमंड बन सकता है, ऐसे व्यक्ति के लिए मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा और जोरदार तालियां भी चाहूंगा मिस्टर टी आर सैनी जी के लिए। जोरदार तालियां होनी चाहिए, जोरदार तालियां। Thank you. साथियों, मेरे गांव के हैं, वो भी सिलाई करते थे और जो जहां सिलाई करते थे वो सिलाई की दुकान हमारे ग्रेट मागुरु जी मिस्टर राहुल गुप्ता सर की दुकान पर सिलाई किया करते थे और उनके माध्यम से मेरे पास ये प्लान पहुंचा। लेकिन जानना चाहेंगे वो प्लान दिखाने कौन आए थे? कितने लोग जानना चाहते हैं? सारे लोग जानना चाहते हैं? साथियों, मुझे प्लान दिखाने के लिए हमारे सामने बैठे मिस्टर दीपक सर और मिस्टर राहुल सर आए थे। मैं चाहूंगा जोन सर के लिए जोरदार तालियां। सर एक बार खड़े हो जाएं दोनों अपनी जगह पे, जोरदार तालियां, जोरदार।
Thank you. Sir ने मुझे प्लान बताया और मैं आपको बताना चाहूंगा साथियों, प्लान देखने के बाद बहुत सारे लोगों की इसलिए गर्दन ना में हिलती है क्योंकि वो पैसे बचाने के लिए प्रयास करते हैं। लेकिन धन्यवाद ईश्वर, ईश्वर का, उस ऊपर वाले का, कि मैंने पहली बार में प्लान देखने के बाद इस बिजनेस को ज्वाइनिंग किया, कोई किंतु परंतु नहीं था। मैंने तुरंत फॉर्म साइन अप किया और सर लोगों को पेमेंट देने का वादा किया। पेमेंट मैंने अगले दिन दिया था, लेकिन जबान का पक्का था, नफा नुकसान कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जबान दे दी सो दे दी। लेकिन उस समय सिग्नेचर सर ने करवाए थे, राहुल सर ने, और सिग्नेचर करवाते हुए एक बात बोली थी, जानना चाहेंगे, जानना चाहेंगे कि बधाई हो मोहन जी, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने अपने खुशियों पर सिग्नेचर किया है। साथियों, मेरी जिंदगी का पहला फॉर्म था जिस पे मैंने सिग्नेचर किया था। और मैं धन्यवाद करना चाहूँगा माता सरस्वती जी का, सर की जिब्या पर विराजमान थी, और सर जैसा आपने बोला था वैसा हो गया सर। धन्यवाद सर आपका, जोरदार धन्यवाद सर आपका, धन्यवाद, thank you दिल से। साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा, जब काम करना शुरू किया, safe shop का प्लान तो देख लिया, safe shop ज्वाइनिंग भी कर ली, लेकिन ज्वाइनिंग करने के बाद यहाँ तक पहुँचना थोड़ा सा कठिन तो है। हाँ जी, आज आपको लग रहा है कि ये जिंदगी आपको चाहिए, ये खुशियाँ आपको चाहिए, मिल जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो मैंने थोड़ा सा प्रयास किया है, अगर वो आप कर लें तो आप यकीन करें वो जगह आपकी वहां नहीं है, वो जगह आपकी यहाँ है, वो यहाँ है आपकी। तैयार हैं साथियों? मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसे मेरी पढ़ाई लिखाई चौथी क्लास थी, मैं बिजनेस में आ गया। मेरा मोटिवेशन कुछ भी हो सकता है, चाहे बड़ी इनकम हो या मेरे कोई भी एक काम हो सकता है जिसकी वजह से मैं इस काम में आ गया। लेकिन खोने के लिए कुछ था नहीं, पाने के लिए बहुत सारे सपने सर ने दिखा दिए, इसलिए मुझे कुछ डर लगा नहीं, लेकिन मैंने बिजनेस को ज्वाइनिंग कर लिया। लेकिन असली खेल तो शुरू तभी होता है जब आप बिजनेस को शुरू करके ज्वाइनिंग करके जब करने के लिए निकलते हैं, और जब आप किसी को बताने के लिए जाते हैं तो आप सबको पता है कि आपके साथ क्या होता है। हाँ जी, आपको पता है ना क्या होता है? अच्छा, तू सिखाएगा मुझे आठ लाख रुपए कैसे कमाएंगे? हाँ जी, ये भग गई तो, कल ही भग गई तो क्या होगा? क्यों? क्योंकि साथियों मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं प्लान दिखाने के लिए बाद में गया था, उससे पहले मेरे एक पड़ोसी से मिला और मैंने उनको खुशी खुशी, क्योंकि आप देखना जब आप प्लान दिखा देख लेते हो, आप ज्वाइनिंग कर लेते हो, तो पहली रात ऐसी जरूर निकलती है कि आपको नींद नहीं आती। कितने लोगों के सा-, कितने लोगों के साथ ऐसा हुआ है?
अरे आधे 50% लोगों के साथ ऐसा हुआ जिनको नींद नहीं आई, तो बधाई हो, आप जरूर डायमंड बनेंगे अगर आपको नींद नहीं आई तो पक्का। साथियों, प्लान देखने के बाद, ज्वाइनिंग करने के बाद मुझे पूरी रात नींद नहीं आई थी। मैं करवट ले लेकर के बदल रहा था, काश ऐसा हो गया तो, काश ऐसा हो गया तो जिंदगी कितनी अच्छी होगी, कैसा होगा वो दिन, ये सोचने लगा। लेकिन ऐसे में जब सुबह उठा तो घूमता घूमता पड़ोसी के पास चला गया, और जैसे पड़ोसी के पास गया और मैंने कहा भाई एक कंपनी है यार, एक प्रोडक्ट खरीदना, ऐसे कर बहुत बड़ी इनकम कमा सकता है। बोलो अच्छा, बोलो जिसकी तू बात कर रहा है ना, देख वो फोल्डर ला करके दिखाया, ये तो मैंने तेरे से पहले ही 2013 में ज्वाइनिंग करके छोड़ दिया। जो हवा भरी थी ना अंदर, जो रात को नींद नहीं आ रही थी, वो एक मिनट में ठुस हो गई। क्या करें, हवा निकल गई सारी। साथियों, मैं, मेरा मायूस चेहरा हो गया और मैं ऐसे करके मैं दुकान तक पहुंचा, और पहुंचने के बाद मैं अपना काम भी कर रहा था, लेकिन चेहरा खिला हुआ नहीं था। मेरे एक पड़ोसी ने पूछा, बोले यार रोज आप बहुत खिले रहते लेकिन आज चेहरा उदास है, क्या बात है? मैंने नहीं ऐसे ही, नहीं बताओ सही क्या बात है। अरे मैंने कहा यार एक कंपनी ज्वाइनिंग कर ली और उसमें एक प्रोडक्ट लेना पड़ता है, ऐसे ऐसे टीम बनानी पड़ती है, दो लोग ज्वाइनिंग कराओ और पैसे कमाओ। बोले 4 महीने करके 16 लोगों की टीम बनाई, एक रुपये भी नहीं आया। दूसरा ऐसा इंजेक्शन लगा साथियों कि मेरा ध्यान बिल्कुल safe shop से हट गया, मैं अपने काम पे ध्यान देने लगा। लेकिन उस समय में अगर मैं कहना चाहूँ, मुझे इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी किया, चाहे फ़ोन के द्वारा जैसे भी, लेकिन पीछा नहीं छोड़ा, तो उसमें सबसे बड़ा योगदान है, उस समय की बात कर रहा हूँ, जो हमारे great upline mister Rahul Gupta sir के लिए जोरदार तालियां, जोरदार तालियां राहुल गुप्ता सर के। Thank you sir. मुझे अगर मैंने सुबह कॉल नहीं उठाया तो दोपहर, दोपहर में कॉल नहीं उठाया तो शाम को करेंगे, और अगर मैंने शाम को भी कॉल नहीं उठाया तो रात में सोने से पहले एक बार जरूर कॉल करेंगे। ऐसे मुझे कॉल कर करके, कॉल कर करके, परेशान कर करके लगा कि ये पीछा छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि नियर बाई के थे, पीछा छोड़ेंगे नहीं जब। और इन्होंने एक काम किया कि मोहन जी को ऐसे समझ में नहीं आएगा, तो इन्होंने क्या किया, मुझे एक प्रोग्राम दिखाने के लिए बोलो मोहन जी एक भरतपुर में एक प्रोग्राम है, उसमें आपको चलना है। मैंने इनको खुशी खुशी यहाँ कर दिया, मैंने पक्का चलूंगा, लेकिन अंदर से क्या था, नहीं चलूंगा। और रात को 12 बजे तक इधर से thandaram जी और राहुल सर, दीपक सर, मोहन जी चलोगे ना पक्का, हमने आपकी सीट बुक करवा दी, पक्का चलूंगा सर। लेकिन रात को 12 बजे स्विच, फोन स्विच ऑफ करके और मस्त नींद सो गया। जब सुबह 4 बजे जाना था तो thandaram जी उठ के आए, क्योंकि पड़ोसी थे, उठ करके आए कि मोहन जी फोन नहीं उठा रहे, क्योंकि राहुल सर ने बोला होगा कि मोहन जी फोन नहीं उठा रहे और आकर के जगा रहे हैं, अरे मोहन जी चल नहीं रही ट्रेन का, ट्रेन छूट जाएगी।
मैंने कि मेरा रात को फ़ोन आया था बॉस का और मुझे अर्जेंट काम गया, मुझे जयपुर जाना है, मैं नहीं चलूँगा आपके साथ। आपने रात को क्यों नहीं बताया, हमने तो आपका एंट्री पास ले लिया, यूँ कर लिया। मैंने कहा भैया अब जो भी हो मैं तो जयपुर जाऊंगा, जबकि मुझे जाना नहीं था। ये सच्चाई बता रहा हूँ आपको, ये पक्का मैंने सौ प्रतिशत झूठ बोला था, सौ प्रतिशत, क्योंकि जाने का मन नहीं था, क्योंकि दो लोगों ने इंजेक्शन जो लगाए थे, यस या नो, दो लोगों ने मना कर दिया। साथियों अगले ही सात दिन बाद जयपुर के अंदर एक फंक्शन था और जयपुर फंक्शन के लिए सर ने फिर इनवाइट किया। फिर उन्होंने मेहनत की कि नहीं कोई बात नहीं, यहाँ नहीं गया तो यहाँ जरूर लेकर के चलेंगे। और लेकिन उस दिन इन्होंने क्या पीछा नहीं छोड़ा, ट्रेन में बिठा लिया। और ट्रेन में बिठाने के बाद मेरा माइंड ये था कि मैं तो जयपुर अपना काम, काम करके आऊँगा, यहाँ से इन अलग से जाता तो मुझे टिकट लेना पड़ता, इनके साथ जाऊँगा फ्री में जाऊँगा, है ना, फ्री में जाऊँगा। तो इनके साथ गया और जा करके वो प्रोग्राम, लेकिन उन्होंने क्या लूज छोड़ा ही नहीं। और उसी समय मैंने फर्स्ट टाइम महाराज सर को देखा था। मैं चाहूंगा सर के लिए भी जोरदार तालियां। फर्स्ट टाइम हमारी मुलाकात में हुई थी, फर्स्ट टाइम। Thank you. वहां पे गए, जयपुर में करीब सात सौ लोगों का प्रोग्राम था। और मैं आपको बताना चाहूँगा साथियों, मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मैं, मेरी जो सांसें चल रही थी ना, वो लगने लगी कि यार मैं कहाँ गलत हूँ, ये लोग मेरे साथ क्या करना चाहते हैं, मेरी ज़िंदगी को कितनी बड़ी करना चाहते हैं। मैं खामा खा उन दो लोगों के चक्कर में मैं इतनी बड़ी इंडस्ट्री को छोड़ रहा हूँ। मैं उन लोगों के चक्कर में आ रहा हूँ जो इस काम के बारे में जानते ही नहीं है। मैं उन लोगों के बात को मान रहा हूँ जो शायद अपनी ज़िंदगी में कुछ करना नहीं चाहते। साथियों वो, वो दिन था, उस प्रोग्राम को अटेंड करने के बाद सिर्फ एक चीज़ सीखिए, जानना चाहेंगे? जानना चाहेंगे? बस एक बात सीखिए, जो हुक्म मेरे आका, जो आप कह दोगे वही कर दूंगा, वही कर दूंगा। सिर्फ ये बात सीखिए, सिर्फ एक बात सीखिए। क्योंकि मैंने उस दिन देखा मेरे जैसे लोग, मेरे जैसे गांव के लोग, अनपढ़ लोग, पढ़े लिखे लोग ऐसे स्टेज पर सम्मान ले रहे थे। कोई सिल्वर बन रहा था, कोई गोल्ड बन रहा था, कोई टोपाज बन रहा था और कोई डायमंड भी आ रहा था, डायमंड भी आ रहा था। सिर्फ ऐसे सम्मान देखा। उस दिन से मैंने काम करना शुरू किया। लेकिन क्या लगता है जब हम काम करना शुरू कर लें या मन में ठान लें, काम हो जाता है क्या? एक पल के लिए आप मोटिवेट हो जाते हो, लेकिन अगले दिन जब आप काम करने के लिए जाते हो ना, तो आपकी सारी हवा निकल जाती है। यस या नो? सारी हवा। क्यों? क्योंकि आपको जैसे अपना काम देख रहे हो ना, वैसे ही इस काम को भी देखना पड़ता है। क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा साथियों, मैं वो पहला शख्स हूं जहां मेरे पास सात महीने तक कोई बड़ा काम नहीं हुआ था, सात महीने तक कोई बड़ी टीम नहीं बनी थी। लेकिन सर लोगों का सानिध्य मिला, सर लोगों का आशीर्वाद मिला, लगातार इनके सानिध्य में काम किया, लगातार इन्होंने मोटिवेट किया और फिर मैं काम कर, करने के लिए चलता था। साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा, लोग सिल्वर बन जाते हैं लेकिन इंतजार करते हैं कि मेरा प्लान आएगा ना तब मैं प्लान दिखाने के लिए जाऊंगा। गोल्ड बन जाते हैं, मेरा प्लान आएगा तब मैं प्लान दिखाने के लिए जाऊंगा। लेकिन धन्यवाद, मेरे अपलाइनों ने शुरू से ही वो परवरिश करी कि मुझे डिपेंडेंट होने का मौका नहीं दिया। क्योंकि मेरे साथ तीन से चार प्लान करने के लिए राहुल सर और दीपक सर आए थे। इसके बाद आज तक सर लोगों को प्लान का मौका नहीं दिया, आज तक प्लान का मौका नहीं दिया। लोग अगर प्लान दिखाने के लिए आते ना तो तुरंत रूठ जाते हैं, लेकिन मैं कभी रूठा नहीं। सर लोगों ने एक ही बात कही, जैसे आप अपनी फैक्ट्री को संभाल रहे हो ना, वैसे इसको भी संभालने के लिए आपको प्लान दिखाना पड़ेगा। साथियों, मैंने इस बिजनेस में प्लान दिखाने के लिए मैंने सर से पूछा मुझे क्या करना पड़ेगा, तो बोलो मोहन जी आपको ये चीज़ बोलनी पड़ेगी। सर मुझे लिख, ऐसे नहीं, लिखत में दो। सर ने मेहनत की अपने कंप्यूटर से टाइप करके मुझे जो बोलना चाहिए वो इन्होंने टाइप करके निकाल के दिया। उसके बाद टीम बनना शुरू हुई। लेकिन बताना चाहूँगा साथियों, जब प्लान देना नहीं सीखा था तब सर लोगों ने प्लान दिखाए, और जब प्लान देना सीख लिया तो मैंने अपने दम पर एक दिन में ग्यारह लोगों को प्लान दिखाए। कितने को? ग्यारह लोगों को। लेकिन बताते बड़ी खुशी होती है, खुशी इसलिए होती है कि उनमें से एक भी ज्वाइनिंग नहीं हुआ। एक सौ दस रुपए की चाय पी के चले गए पट्टे, लेकिन एक ने ज्वाइनिंग नहीं किया। एक सौ दस रुपए की। लेकिन काम एक दिन में नहीं होता। जब प्लान देना सीख लिया तो फिर लगा कि अब काम करना ही है, तो फिर एक ही चीज देखी, आए तो बेस्ट नहीं तो नेक्स्ट, आए तो बेस्ट नहीं तो नेक्स्ट, ये करते चला गया। लेकिन ज़्यादा समय लगा नहीं साथियों, मेरी लिस्ट में से मुझे तुरंत ऐसे दो लोग मिले जिन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड बना दिया। जाना चाहेंगे? जाना चाहेंगे? एक तो ऐसे जिन्होंने प्लान देखते ज्वाइनिंग कर लिया, और दूसरे हैं जिनको भरोसा नहीं हो रहा था, उस समय हाथ पकड़ के ये कहा कि अगर छह महीने में भी आपको कोई प्रूफ कर दे गलत कंपनी में गलत काम में ज्वाइनिंग करा दिया, मैं खड़ा हूं यार, आपको तीन गुना पैसा दूंगा, लेकिन मेरे साथ ज्वाइनिंग की। ऐसे दो व्यक्ति जाना चाहेंगे? जाना चाहेंगे? एक मिस्टर अशोक सैनी जी और दूसरे मिस्टर रामकर्ण सैनी जी। दोनों के लिए जोरदार ताली होनी चाहिए, दोनों के लिए, दोनों के लिए खड़े हो जाएं। कहां पे अशोक सैनी जी और रामकर्ण सैनी जी कहां पे? ये हैं जिनको भरोसा देकर के ज्वाइनिंग कराया, आज रेड क्लब में है। और दूसरे वो रहे अशोक जी जिन्होंने प्लान देखते हुए ज्वाइनिंग किया। ये दोनों वो शख्स हैं जिनकी बदौलत आज यहाँ तक पहुंचा। लेकिन साथियों, जैसे ये दो लोग आए, इन्होंने टीम बनाना शुरू किया, इनके साथ टीम बनना शुरू हुई, तो बताना चाहूंगा जैसे जैसे जिम्मेवारी बढ़ना शुरू हुआ तो जो अपनी टीम की अच्छी केयर कर लेता है वही टीम का बादशाह बनता है, वही डायमंड बनता है, और जो टीम की केयर नहीं कर पाता वो डायमंड नहीं बन पाता। साथियों, मैंने देखा कि जैसे जैसे रजिस्ट्रेशन करना सीखना जरूरी है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए मैं न तो मोबाइल चलाना जानता, न लैपटॉप चलाना जानता, मेरे पास कोई ऐसी सुविधा नहीं जहां मैं रजिस्ट्रेशन करना सीखूं। लेकिन धन्यवाद, उस समय राहुल सर की दुकान पे जाते इनके कंप्यूटर पे ये इनसे सीखते रजिस्ट्रेशन करना। और फिर जैसे कंपनी के बहुत सारे काम हुआ करते थे, प्रोडक्ट चेंज कराना, कलर चेंज कराना, लोगों के समय पे प्रोडक्ट पहुंचाना, ईसीएस कराना, पैन कार्ड अपडेट कराना, ये वो सारे काम जो कहीं ना कहीं मेरे बहुत दूर हुआ करते थे, मैं इनको समझ नहीं पाता। लेकिन एक चीज़ कि मैं सर की कॉपी कर करके, कॉपी कर करके इनके साथ रह रह करके वो सारे काम, वो सारे काम जो एक एज ए लीडर को करना चाहिए वो मैंने करना शुरू किया साथियों, करना शुरू किया। लेकिन क्या लगता है एक समय जैसा समय थोड़ी चलता है, यस या नो? एक समय जैसा समय नहीं चलता कि आपकी असली पहचान तभी होती है जब आपके कभी अगर थोड़े उतार चढ़ाव आए, थोड़े बुरे दिन भी आए, उस समय आपकी थिंकिंग क्या है, आप कितने पॉजिटिव रहते हैं। क्या उस समय भी अगर आप बुलंदी पे जाना चाहते हैं, आप अपने आप को बड़े ऊंचे पायदान पर देखना चाहते हैं, तो यकीन करें आपसे बड़ा दुनिया में है नहीं कोई, आपसे बड़ा दुनिया में है नहीं। साथियों मैं आपको बताना चाहूंगा, ये सब कुछ चल ही रहा था, लेकिन जैसे बिजनेस में जब सर का सानिध्य मिला, महाराज सर का, तो मैं तो एक ही बात कहना चाहूँगा, अगर मैं कभी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे माइंड से डिस्टर्ब हूँ, थोड़ा बहुत, और अगर लगा कि सर से एक बार बात कर लूँ, तो आप यकीन करें बात करने के बाद ऐसा लग रहा है कि जैसे सारे दुख दूर हो गए, सारे दुख। मैं चाहूंगा सर के लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए, जोरदार तालियां, सारे दुख दूर हो गए। और मैं बताना चाहूंगा साथियों, डायरेक्ट इनडायरेक्ट मैं अगर साथ में हूं या नहीं भी हूं, उसके बावजूद भी सर ने जयपुर में हम हमारी टीम के साथ में बहुत हेल्प की है, और उसके लिए मैं चाहूंगा श्रीकांत सर के लिए जोरदार ताली होनी चाहिए, श्रीकांत सर के लिए जोरदार ताली होनी चाहिए, जो सर हमेशा बहुत ही मोटिवेट करते हैं टीम को, हमेशा सबको प्यार देते हैं। साथियों मैं आपको बताना चाहूंगा, आज जब ये डायमंड सेलिब्रेशन का डेट फिक्स हुआ था, मैं फूला नहीं समा रहा था, बहुत मोटिवेट था, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्योंकि मैं पहली बार ऐसा काम कर रहा हूं जहां मुझे डायमंड बनना है, मुझे ऐसा सम्मान मिलेगा, स्टेज पे बात करनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन मैं धन्यवाद करना चाहूँगा हमारे ग्रेट अपलाइनों का, जिन्होंने ये तक फील नहीं होने दिया कि मैं बिल्कुल अनजान हूँ। चाहे हम मैम की बात करें, इधर से हम निशा मैम की बात, कीर्ति मैम की बात करें या गुड्डन मैम की बात करें, इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। इन्होंने मैडम को भी बहुत सपोर्ट किया, हमें भी बहुत सपोर्ट किया। मैं चाहूँगा दिल से इनके लिए जोरदार ताली होनी चाहिए। धन्यवाद इन सरकार, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत प्यार दिया आप लोगों ने। और मैं आपको बताना चाहूँगा साथियों, आज जैसे यूँ तो खैर दुनिया में सबसे बड़ा योद्धा भाई को दिया है, यस या नो? अगर बात बिगड़ जाए तो भाई से बड़ा प्यारा कोई है नहीं साथियों, यस या नो?
वही सबसे बराबर का होता है, लेकिन वही रोल अदा कर रहे हैं आज हमारे great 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 upline mister Maharaj sir. मैं चाहूंगा सर के लिए जोरदार तालियां, दिल से रेस्पेक्ट सर। धन्यवाद आप सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. आप चाहते हैं सारी खुशियां, आप चाहते हैं? साथियों, मैंने अपने आप को सीखने के लिए, अपने आप को तैयार करने के लिए ऑडियो बुक, जो भी हमारे सफल लोग हैं उन सबको सुन सुन करके, उनके नोट्स बना बना करके और रात में देर रात तक जग जग करके अपने आप को तैयार किया। कभी ये लगने नहीं दिया टीम को कि यार हम चौथी क्लास पढ़े इंसान के साथ बात कर रहे हैं, हमारा फ्यूचर सेफ है या नहीं है, ये कभी फील नहीं होने दिया। उनको जब भी लगा तो उनको एक ही बात लगा किसी अच्छे इंसान के साथ काम कर रहे हैं यार, अच्छे इंसान के साथ काम कर रहे हैं, ऐसा फील नहीं होने दिया। चाहते हैं आप लोग डायमंड बनना? चाहते हैं? आपकी आवाज से तो लग नहीं रहा, आवाज के साथ हाथ भी खड़ा होना चाहिए। चाहते हैं? चाहते हैं? चाहते हैं? आज एक प्रोडक्ट लेने से मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, बहुत सारे लोगों को लगता है कि मेरे परिवार का नाम खराब खराब हो जाएगा। क्या आज मेरे जो फादर इस दुनिया में नहीं है, 2017 में पिताजी का देहांत हुआ था, क्या आज उनकी आत्मा देख करके खुशी नहीं हो पा रही होगी कि मेरे बेटे ने कोई बड़ा काम किया है? हाँ जी, क्या उनकी आत्मा को लग नहीं रहा होगा कि यार कोई बात नहीं, गरीबी में सही लेकिन संस्कार अच्छे दिए और आज मेरे बेटे ने कोई गलत काम तो नहीं किया यार। यस नो, लग रहा है नहीं लग रहा? चाहते हैं आप अपने परिवार में अपने माँ बाप का नाम बड़ा करें, चाहते हैं आप अपने परिवार में अपनी फैमिली का नाम बड़ा करें, चाहते हैं आप अपने बच्चों को लगे कि हाँ कि आपके मम्मी पापा ने कोई बड़ा काम करके दिखाया है, तो करके दिखाएंगे। तैयार हैं? तैयार हैं? साथियों, समय का अभाव भी है, वो बताना बहुत कुछ चाहता हूं, लेकिन हमारे बीच में आज हमारे ग्रेट शख्सियत, जो बहुत बड़ी शख्सियत है, मैं उनको भी सुनना चाहेंगे, उनसे भी सीखना चाहेंगे। तो मैं एक बार जरूर कहना चाहूँगा, आप सभी के लिए मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा जो आज इस खुशी में आप लोग शामिल हुए। जोरदार तालियां आप सभी के लिए, जोरदार तालियां। और साथियों, खड़े होकर के, खड़े होकर के, खड़े होकर के आज आपके डायमंड से आपको मांगनी है, मांग सकते हैं, मांग सकते हैं, क्योंकि ऊपर वाला देने के लिए तैयार है। मांग सकते हैं, मांग सकते हैं साथियों। तो आइए जोरदार आवाज में करते हैं, आए में, आए में, आए में, I am a wish all the best and go diamond. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया।
और, और, और एक बात का प्रॉमिस और करता हूं, हालांकि सारे गुरुजी लोगों को और हमारे प्यारे डायमंड को पूरा ट्रस्ट है, मैं आपको दावे के साथ में कहता हूं जान लगा देंगे आप सबको यहां तक पहुंचाने में। हेलो, बस केवल सिर्फ और सिर्फ इतना सा चाहिए कि आप भरोसा कर लो अपने आप पर कि आपके मां-बाप ने आपको अगर जन्म दिया है तो कुछ बड़ा करने के लिए जन्म दिया है। कर सकते हैं। Thank you, thank you.